इस देश में नहीं है जिनको ग्राफटार करने के लिए बात्तिय जन्ता पार्टी ने हजारों तरह की कुचक रचे हजारों तरह की साजिशे रचे एक कट्टर इमांदार आदमी को चर्चन पाप में लुत और सचाई कीजीत की बात नहीं है जिनके अगरोड़ रचे करते हैं, इस्पोस हुआ है जिस तरह से आज Honorable Supreme Court में observation दी गए कहा गया कि केजरिवाल जी को ED की रहाई से रोकने के लिए CBI का पूरा ग्रफ़तारी का मामला रचा गया है हम बार बार कह रहे थे सिंग्वी साब ने हमारे जो senior advocate थे उन्होंने Honorable Court के सामने बार बार यह सब दोराया कि यह insurance अरेश्ट था यह किसी गलत काम के लिए अरेश्ट नहीं किया गया था कोई corruption के लिए अरेश्ट नहीं किया गया था भारतिये जनता party चुनाव में नहीं जीत पाती पार्टी को नहीं तोड़ पाती तो एक insurance अरेश्ट किया गया कि इस आदमी को जेल में डाल दो तो इनकी party तूट जाएगी इनकी सरकारे धोस्त हो जाएगी लेकिन मैं बाबा साहब को और सम्विधान को याद करते हुए धन जाता हूं कि ऐसे संकट के समय में जब भारतिये जनता party अपनी पूरी ताकत के साथ अपनी पूरे पुछक्रों के साथ इनको भूशलने की प्रोशिश कर रही हैं तो फुटे नहीं हटे नहीं जुके नहीं सच्चाई के साथ लड़े रहे सच्चाई की जीत हुई है हम बह हमारे सब के लिए भावख पल है हमारे बड़े भाई हमारे मित्र हमारे गुरू तेजी जिनको इस सरह से अंदर डाला गया जेल में सब के लिए बहुत भुखचण्शनता लोगों ने प्रात्ना एं की हैंupprah लोगों ने दुआ टुसके बाद में वहां से एक बार वाह सारी के लिए हरोने के बाद में हमारे उपीर जैसे हमें बदेशिकश करेंगे फिलाल हम मुझू सभी मितर लोग सभी पार्टी के लोग poछ उपर में अभी हम पिज्रिवाजी के घर जाएंगे, माता जी जो हुन सब की, माता जी ने आदर्मिये हैं, उनके आशिरवाद लेंगे, पिज्रा जी का आशिरवाद लेंगे, भादी जी के साथ मिलेंगे, अभी हम वहाँ.